हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to Plant Caregiver. अगर आपको प्लांट लगाने का शौक़ है लेकिन आपके पास समय की कमी है तो इस लिस्ट में मैं आपको उन प्लांट के बारे में बताऊंगा जिन्हें आप केवल साल में एक या दो बार खाद डाल दीजिए और मिट्टी सूखने के बाद पानी डालते रहिए। सालों साल आपके गार्डन में बने रहेंगे, फ्लावरिंग भी करते रहेंगे और तो और गार्डन में कलर भी ऐड करेंगे। इस लिस्ट में मैंने फोलिएज प्लांट और फ्लावरिंग प्लांट दोनों को ऐड किया है। तो इस लिस्ट में जो पहला प्लांट है वो है कैना लिली। देख सकते हैं फ्लावर दिखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं, बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। एक बार अगर आप इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड कर लेंगे तो ये हमेशा आपके गार्डन में बना रहेगा और तो और तेज़ी से डिवाइड होते रहेगा, क्योंकि इसमें ट्यूबर होते हैं, मिट्टी में ट्यूबर डिवाइड होते रहते हैं, एक से सैकड़ों प्लांट आपके गार्डन में हो जाएंगे। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये कनेर। देख सकते हैं ये प्लांट भी देखने में बहुत ही सुंदर लगता है, बहुत सारे कलर में ये प्लांट आते हैं और तो और नर्सरी में बहुत ही कम प्राइस पर मिल जाते हैं। ये जो आप कलर देख रहे हैं ये तीन कलर के मैंने प्लांट नर्सरी से परचेज़ किए थे थर्टी फाइव रुपीज़ ईच में। और जो पहले आपने प्लांट देखा था उसका प्राइस तो टेन रुपीज़ ही था। लखनऊ की गवर्नमेंट नर्सरी में इस तरह के फ्लावरिंग प्लांट टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाते हैं। तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर ऐड करिएगा। बस पानी का ध्यान रखिए, सालों साल ये आपके गार्डन में बना रहेगा और पूरी गर्मियाँ भर भर कर फ्लावरिंग करेगा। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये टर्टल वाइन। ग्रीनरी और कलर ऐड करने के लिए बहुत ही बढ़िया प्लांट होता है। कटिंग तोड़कर किसी भी कंटेनर में बस रख दीजिए, नया प्लांट तैयार हो जाएगा। काफ़ी सारी वेराइटीज़ में ये प्लांट हमें नर्सरी में देखने को मिलता है, लेकिन जो दो वेराइटी आपने इस वीडियो में देखा है ये दोनों बहुत ही हार्डी होती हैं, बहुत ही तेज़ी से ये ग्रो होने वाला होता है। किसी भी कंटेनर में एक दो कटिंग डाल दीजिए, पूरा कंटेनर कुछ ही महीनों में भर जाएगा। देख सकते हैं छोटे कंटेनर में भी आप इन्हें ग्रो कर सकते हैं। विंटर में ये थोड़ा सा ख़राब हो जाता है, लेकिन गर्मियाँ शुरू होने पर देख सकते हैं इस तरह से नई ग्रोथ आने लगती है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये मैक्सिकन पिटूनिया। ये देसी वेराइटी का है और इसे मैं आपको ज़रूर कहूँगा कि आप इस प्लांट को ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें। पूरी गर्मियाँ ये भर भर कर फ्लावरिंग करता है। कटिंग से ग्रो करना इसे बहुत ही आसान है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये अगेव। छोटे कंटेनर हो या बड़ा कंटेनर हो, सभी में लंबे समय तक रह जाता है और तो और इनकी जड़ों से नए नए प्लांट निकलते रहते हैं, जिससे आप इसका प्रोपगेशन बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और ये प्लांट अक्सर आपने रोड साइड वगैरह में देखा हुआ होगा, क्योंकि वहाँ पर पानी डालने के लिए भी कोई नहीं होता है, इसलिए वहाँ पर इसी तरह के हार्डी प्लांट ग्रो किए जाते हैं। तो आपके पास भी अगर समय की कमी हो तो आप भी इस प्लांट को ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करिएगा।
इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये लासा। इसे भी आपने पार्क वगैरह में हैच के रूप में देखा हुआ होगा। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, कंटेनर हो या फिर हैंगिंग बास्केट, सभी में बहुत ही सुंदर लगता है। और तो और इस प्लांट को आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। और यह है अजूबा, नाम की तरह ये एक अजूबा ही है क्योंकि इनके पत्तों से ही ढेर सारे प्लांट बन जाते हैं। बस पत्ते को तोड़कर मिट्टी में डाल दीजिए, उसी से सात आठ प्लांट बन जाएँगे। इसके अलावा पत्ते अगर मिट्टी को टच कर जाते हैं तो उससे भी नए प्लांट बन जाते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये विनका। देसी वैरायटी का विनका बहुत ही हार्डी होता है। पूरी गर्मियाँ इस तरह से भर भर कर इस प्लांट पर फ्लावरिंग होती है। अगर आपको ढेर सारे फ्लावर चाहिए हों एक ही टाइम पर तो आप देसी वैरायटी का विनका ज़रूर परचेज़ करिएगा। ये दो कलर में आते हैं और नर्सरी में टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में मिल भी जाते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये मनी प्लांट। ये एक indoor shade loving air purifying plant है। काफ़ी सारी वेराइटीज़ में ये हमें नर्सरी में देखने को मिल जाता है, लेकिन ये दो वेराइटी, एक कॉमन वेराइटी और दूसरा ये नियॉन पोथोस, ये दोनों बहुत ही हार्डी होती हैं। मुझे तो इनका रिज़ल्ट बहुत ही बढ़िया देखने को मिलता है। रियो, ये भी हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर लगता है और इससे भी कटिंग से ग्रो करना बहुत ही आसान है। काफ़ी सारी वेराइटीज़ में ये हमें नर्सरी में देखने को मिलता है, लेकिन जो वीडियो में आप देख रहे हैं ये सबसे हार्डी है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये पर्पल हार्ट। इसमें छोटे छोटे से फ्लावर खिलते हैं। अब ये खिलना स्टार्ट हो चुके हैं इनमें छोटे छोटे से फ्लावर, और कटिंग से ग्रो करना भी इसे बहुत ही आसान है। रेलिंग प्लांटर हो या हैंगिंग बास्केट, सभी में बहुत ही सुंदर लगता है। काफ़ी सारी वेराइटीज़ में भी ये आता है। तो इस तरह की कटिंग लेकर आप अच्छी सैंडी सॉइल में ग्रो कर लीजिए, बहुत ही आसानी से ये ग्रो हो जाएगा। बस मिट्टी में दबाइए और नया प्लांट आपका तैयार हो जाएगा। इसके अलावा इस तरह की बोतलों में भी ये बहुत ही सुंदर लगता है। पर्सलिन हो या पोर्चुलाका, दोनों ही समर में बहुत ही बढ़िया ब्लूमिंग करने वाले होते हैं और तो और बहुत ही हार्डी होते हैं। बस कटिंग लगाकर कंटेनर को छोड़ दीजिए, लंबे सा समय तक ये ब्लूमिंग करता रहेगा, सालों साल ब्लूमिंग करता रहेगा। केवल पानी डालते रहिए, खाद डालने की भी ज़रूरत नहीं होती है। बिना खाद के भी ये सालों साल ब्लूमिंग करने वाला होता है। बस अच्छी धूप में रखिए और हो सके तो गोबर खाद डाल दीजिए, उतने में ही ये प्लांट खुश हो जाता है और बहुत सारी ब्लूमिंग आपके गार्डन में ये करता है। इसलिए इसमें अगला प्लांट है ये पेंसिल कैक्टस। देख सकते हैं बहुत ही सुंदर और दूसरों से अलग दिखने वाला ये प्लांट है। और तो और इसे कटिंग से ग्रो करना बहुत ही आसान है। इस तरह की छोटी कटिंग लेकर आप अच्छी सैंडी सॉइल में बस इसे दबा दीजिए। पानी का ध्यान रखिए क्योंकि पानी अगर ज़्यादा हो जाता है तो कटिंग गल जाती है, नहीं तो ये कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है।
इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये डेविस बैकबोन। गार्डन को कलरफुल बनाने के लिए, गार्डन में कलर ऐड करने के लिए बहुत ही बढ़िया प्लांट होता है और इससे भी अक्सर आपने पार्क वगैरह में हेज के रूप में देखा होगा। जो कम केयर में चलने वाले प्लांट होते हैं वो ही अक्सर रोड साइड में या पार्क वगैरह में लगाए जाते हैं। तो इससे भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इस तरह की कटिंग आप ले आइए और अच्छी सैंडी सॉइल में इसे बस दबा दीजिए, थोड़ा पानी डालिए और पानी का ज़रूर ध्यान दीजिए, क्योंकि इस तरह के प्लांट हार्डी तो होते हैं लेकिन ओवर वाटरिंग की वजह से हमारी कटिंग गल जाती है, नहीं तो इन्हें ग्रो करना बहुत ही आसान है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये फोर ओ क्लॉक। इस साल से फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद इनमें बीज बनता है, तो इससे भी ग्रो करना बहुत ही आसान है। एक बार आप इसे अपने गार्डन में ऐड कर लेंगे तो हमेशा आपके गार्डन में बना रहेगा, भले ही विंटर में पूरा प्लांट ख़राब हो गया हो, लेकिन इनकी जड़ों में ट्यूबर होते हैं तो उससे नया प्लांट बन जाता है सीज़न आने पर। इस लिस्ट में अगला प्लांट है फाइकस। गार्डन में ग्रीनरी ऐड करने के लिए बहुत ही बढ़िया प्लांट होता है। रेनी सीज़न में या फिर इस टाइम आप इसकी छोटी छोटी कटिंग लगाकर लगभग तीन इंच की छोटी छोटी कटिंग लेकर उससे अच्छी सैंडी सॉइल में लगाएँगे तो इस टाइम ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाएगा। इसके अलावा रेनी सीज़न में तो आप इसे बेफिक्र होकर छोटी या इस तरह की बड़ी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये युक्का। इसे भी आपने पार्क वगैरह में देखा हुआ होगा। ये भी कटिंग से ग्रो करना इससे भी बहुत ही आसान है, क्योंकि मैंने भी इसे कटिंग से ही ग्रो किया था। देख सकते हैं ये देखने में बिल्कुल आर्टिफिशियल प्लांट लगता है। नर्सरी में काफ़ी महंगा मिलता है, कम से कम फिफ्टी रुपीज़ आपको इसके लिए पे करने पड़ेंगे। लेकिन अगर आपको ये प्लांट कहीं पर देखने को मिले तो आप इसकी कटिंग ले आइएगा और इसे कटिंग से ज़रूर ग्रो कीजिएगा। बहुत ही हार्डी ये प्लांट होता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये कलांचो। पूरी गर्मी आपके गार्डन में ये ग्रीनरी ऐड करता है और विंटर में इस तरह से बहुत ही सुंदर और हैवी ब्लूमिंग करता है। कटिंग से ग्रो करना भी इसे बहुत ही आसान है और नर्सरी में 10 से 20 रुपए में छोटा प्लांट पॉलीबैग में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो ये प्लांट आपके पास ना हो और आपको कहीं पर देखने को मिले तो आप इसे बिल्कुल भी मत छोड़िएगा, ज़रूर परचेज़ कर लीजिएगा। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये सिंगोनियम। ये भी काफ़ी सारी वेराइटीज़ में हमें नर्सरी में देखने को मिल जाते हैं, लेकिन जो आप वीडियो में देख रहे हैं ये बहुत ही कॉमन वेराइटी के हैं और ये ही बहुत ही हार्डी होते हैं। कटिंग से भी आप इन्हें बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। नर्सरी में आसानी से देखने को मिल जाते हैं और प्राइस भी कोई ज़्यादा नहीं होता, बीस से तीस रुपये में ये पॉली बैग में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये चंपा। इसे तो आप फ्री में ही ऐड कर सकते हैं। रोड साइड वगैरह में काफ़ी सारे कलर में, सुंदर सुंदर कलर में ये लगे हुए होते हैं, तो आप इस टाइम इनकी ढेर सारी कटिंग लाकर ग्रो कर सकते हैं।
इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये कनेर। ये तो देसी वैरायटी का है और इसे भी आपने रोड साइड वगैरह में देखा हुआ होगा। तो इस टाइम आप इसे कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा सीड हो तो सीड ही हार्वेस्ट करके ले आइएगा। हंड्रेड परसेंट ये सीड से ग्रो हो जाता है और सीड से ग्रो करेंगे तो एक से दो साल में ये ब्लूमिंग पर भी आ जाता है। तो ये था मेरा आज का वीडियो और इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्लांट दिखाए हैं ये सभी बहुत ही हार्डी हैं, बहुत ही कम केयर में चलने वाले प्लांट हैं और इनमें से कोई प्लांट आपके पास ना हो और आपको नर्सरी में या फिर रोड साइड वगैरह में देखने को मिले और आप उन्हें परचेज़ कर सकते हैं या फिर उनकी कटिंग सीड किसी भी प्रकार से आपको मिल जाए तो आप ज़रूर लाइएगा और इन प्लांट को अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।